Hey what's up guys, Anuj here and welcome to dsa-one course. और आज की वीडियो के अंदर हम एक क्वेश्चन सॉल्व करने वाले हैं binary tree के ऊपर, which is calculate the diameter of a binary tree. Diameter क्या होता है binary tree का? Diameter of a binary tree is the number of nodes in the largest path between two leaf nodes. मतलब एक binary tree के अंदर largest path between two leaf nodes के अंदर जितनी भी नोड्स आ रही हैं वो उस ट्री का diameter होता है बेसिकली, ठीक है। तो अगर ये एक binary tree है जिसकी रूट है ये, तो इसके अंदर आप लोगों का largest distance between two leaf nodes ये है, ठीक है, वन टू थ्री फोर। तो इसके अंदर आपका आंसर है फोर। यहां पर अगर देखें तो यहां पर आपका आंसर है one two three four five six, ठीक है, तो ये है आपकी सिक्स। अगर यहां देखें तो यह आपका वन टू थ्री फोर फाइव, ठीक है, तो यहाँ पर आंसर है फाइव, ठीक है। तो बेसिकली दो leaf nodes के बीच में सबसे बड़ा पाथ जो होगा वो आपका diameter होता है, ठीक है। सबसे बड़े पाथ के अंदर जितने भी नोड्स हैं वो आपका diameter है। तो अच्छा क्वेश्चन है ये, इसको भी रिकर्शन की हेल्प से हम सॉल्व करने वाले हैं। कैसे सॉल्व करने वाले हैं जरा सोचो, उसके बाद मैं एक बार फंडा बताता हूं, उसके बाद हम कोड कर रहे होंगे। अगर आप लोगों ने सोचा होगा तो बहुत ही बढ़िया, वरना मैं आपको बताता हूं कैसे होने वाला है ये। तो बेसिकली आप लोगों को करना क्या है कि रिकर्सिवली करना है। रिकर्सिवली अगेन हम कैसे करते हैं, लेफ्ट साइड जाते हैं, राइट साइड जाते हैं, पूरा प्रॉपर देखते हैं और उसके बाद रिजल्ट हम वापस रिटर्न कर देते हैं, राइट। इस तरीके से हमारा रिकर्शन काम कर रहा होता है। यहाँ पर भी सेम काम करने वाले हम। तो हमारे पास यहाँ पर काफ़ी सारे केसेस बन सकते हैं, राइट। अगर ये एक binary tree है तो इसके अंदर हो सकता है कि लेफ्ट साइड में एक diameter बन रहा हो कहीं पर बहुत बड़ा, ठीक है। हो सकता है ना नीचे की नीचे भी कुछ ऐसा कुछ बन रहा हो बड़ा सा, राइट, कुछ ऐसा सा बन रहा हो। तो यहाँ पर तो diameter जो होगा आपका वो कुछ अलग ही हो जाएगा, राइट। सपोज करो ये आपका diameter हो सकता था। तो लेफ्ट साइड से कौन सा diameter निकल के आ रहा है वो आपको कंसिडर करना है, राइट साइड से क्या diameter निकल के आ रहा है वो आपको कंसिडर करना है, और अगर ये रूट भी अगर किसी diameter का पार्ट होता वो भी आपको कंसिडर करना है, और इन तीनों में से जो सबसे बड़ा आंसर होगा वो आप लोगों को रिटर्न कर देना है फाइनली, राइट, क्योंकि आपको मैक्सिमम बताना है। तो बेसिकली वही करने वाले हैं हम यहाँ पर। diameter वाला एक फंक्शन हम बना रहे होंगे, मैं आपको एक बार रफ आइडिया देता हूँ कि diameter नाम का कुछ फंक्शन हम बना रहे होंगे, उसके अंदर हम रूट पास कर रहे होंगे, तो वो क्या करेगा, लेफ्ट साइड के diameter को भी लाके देगा हमें, ठीक है, diameter रूट डॉट लेफ्ट, और वो राइट साइड के diameter को भी लाके दे रहा होगा हमें, diameter रूट डॉट राइट। तो लेफ्ट साइड में सबसे बड़ा diameter कौन सा, राइट साइड में सबसे बड़ा diameter जो है वो हमें लाके देगा। उसके बाद हमें अगर ये वाली रूट नोड भी diameter का पार्ट होती तो वो भी हमें डिस्टेंस कैलकुलेट करना है। वो कैसे कैलकुलेट करेंगे कि लेफ्ट साइड से हाइट निकालो क्या आ रही है, राइट साइड से मैक्सिमम हाइट क्या आ रही है वो निकालो और वन ऐड कर दो, ठीक है। तो लेफ्ट हाइट और राइट हाइट निकालनी पड़ेगी हमें, उसके लिए तो हमें हाइट वाला एक फंक्शन बनाना पड़ेगा। हाइट हमें ऑलरेडी पता है कैसे निकालते हैं बाइनरी फंक्शन की, राइट, क्या लिख रहा हूँ मैं, हाइट हमें ऑलरेडी पता है, height of a binary tree. तो रूट डॉट लेफ्ट की हाइट निकालो और हाइट रूट डॉट राइट की निकालो। मैं अभी फिलहाल ऐसे ही गंदा सा कोड कर रहा हूँ, अच्छे से कर दूंगा, ठीक है। तो लेफ्ट हाइट ये हो जाएगी, राइट हाइट ये हो जाएगी, और अगर ये रूट एक diameter का पार्ट होता तो क्या आता डिस्टेंस, डिस्टेंस आता सपोज करो d equals to L H plus R H plus one, right, क्योंकि इसको भी कंसिडर करना है। तो इन तीनों में डी लेफ्ट और राइट में जो सबसे बड़ा होगा वो ये वाला फंक्शन रिटर्न कर रहा होगा, ठीक है। तो रिटर्न करते टाइम हम ये इन तीनों में डी लेफ्ट और राइट में जो मैक्सिमम होगा वो रिटर्न कर रहे होंगे। तो ये बेसिकली कोड रहने वाला है इस फंक्शन का, ठीक है, इस क्वेश्चन का। अब जरा मैं एक बार कोड करता हूँ, आप लोगों को आई होप समझ में आ गया होगा। उसके बाद मैं कोड करूँगा तो आपको और अच्छे समझ में आने वाला है। तो यहाँ पर मैंने कोड कर दिया, सेम लॉजिक मैंने यहाँ पर कोड कर दिया है। अगर आप लोगों को diameter फाइंड करना है तो सबसे पहले बेस केस लिखते हैं। बेस केस अगर रूट नल है तो रिटर्न जीरो कर दो, ठीक है। अगर रूट नल नहीं है तो नीचे आते हैं, diameter निकालते हैं लेफ्ट साइड का, कि लेफ्ट साइड के Binary Tree से क्या diameter निकल के आता है। ओके, तो उसके लिए हमने diameter root dot left call कर दिया। ये अपने आप ही लेफ्ट साइड जाएगा और diameter कैलकुलेट करके हमें दे देगा। आप कैसे करेगा नहीं सोचना। उसके बाद diameter right, diameter root dot right, ठीक है, ये राइट साइड जाएगा, अगेन diameter कैलकुलेट करके दे देगा। कैसे diameter कैलकुलेट करके दे रहा है राइट साइड का नहीं सोचना, ठीक है, रिकर्सिव लीप ऑफ फेथ पर छोड़ देना सब कुछ। उसके बाद आ, अगर करंट वाली नोड भी अगर आ, अगर रूट नोड है जो, वो भी अगर किसी diameter का पार्ट होती तो हम कैसे निकालेंगे diameter. वो निकालने का तरीका ये है कि लेफ्ट साइड की हाइट निकालो, लेफ्ट साइड से मैक्सिमम हाइट क्या निकल के आ रही है, राइट साइड की हाइट निकालो, राइट साइड से जो मैक्सिमम हाइट निकल के आ रही है प्लस वन, क्योंकि इस नोड को भी ऐड करना है उसके अंदर। तीनों को ऐड कर दोगे तो वो वाला diameter भी आ जाएगा जिसके अंदर करंट वाली नोड इंक्लूडेड है, राइट। तो सपोज करो अगर हमने इसके लिए कॉल किया था तो इसने लेफ्ट साइड ने क्या दिया होगा इसको, लेफ्ट साइड ने दिया होगा इसको वन, राइट साइड ने क्या दिया होगा, राइट साइड ने इसको दिया होगा थ्री, क्योंकि ये तीन से भी एक diameter बनना है, राइट, राइट साइड में ये diameter बनना है तीन से। और इसने लेफ्ट साइड से हाइट मांगी तो लेफ्ट साइड ने इसे दी हाइट वन, राइट साइड से हाइट मांगी तो राइट साइड ने इसे हाइट दी टू, और इसने क्या किया one plus two three plus one four कर दिया, ठीक है। तो वन टू थ्री फोर ये वाला भी तो एक diameter है, ठीक है। तो अब ये तीनों में चेंज चेक करेगा कि फोर बड़ा है या फिर ये वन बड़ा है या फिर ये थ्री बड़ा है, इन तीनों में जो भी बड़ा होगा वो ये फाइनली रिटर्न कर देगा, ठीक है। तो वही मैंने किया कि करंट से ये आने वाला है, उसके बाद हम रिटर्न कर रहे हैं math dot max of current या फिर लेफ्ट और राइट में जो मैक्सिमम है, ठीक है। तो तीनों में से जो मैक्सिमम होगा वो रिटर्न हो जाएगा। हाइट वाला फंक्शन हम ऑलरेडी एक बार देख चुके हैं। हाइट वाला फंक्शन बहुत ही सिंपल रहने वाला है। हाइट वाला फंक्शन क्या करेगा, बेसिकली कोई भी इसमें रूट पास करोगे तो उससे नीचे जो भी सब ट्री बन रहा है वहां से वो हाइट निकाल के दे देगा, ठीक है, मैक्सिमम हाइट। तो अगर रूट ही ना ले तो रिटर्न करेगा zero, otherwise one plus math dot max of root dot left या फिर रूट डॉट राइट हाइट्स के अंदर जो भी आ रहा है, ठीक है। तो ये लेफ्ट साइड भी जाएगा, राइट साइड भी जाएगा, दोनों साइड से जो भी मैक्सिमम निकल के आ रहा है वो आपको दे देगा प्लस वन, क्योंकि करंट नोड को भी इसमें ऐड करना है, ठीक है। तो हाइट वाला मैंने एक्चुअली करा रखा है, वीडियो का लिंक आ रहा होगा, आप जाके देख सकते हो उस वाली वीडियो को। सेम ये वाला कोड मैंने वहां पे किया हुआ है, ठीक है। तो इस तरीके से ये कोड काम करेगा। इसकी अगर हम टाइम कॉम्प्लेक्सिटी बात करें तो टाइम कॉम्प्लेक्सिटी आपको दिख रही होगी बिग ऑफ एन स्क्वायर आ रही है। कैसे आ रही है भैया बिग ऑफ एन स्क्वायर? तो बेसिकली आप कर क्या रहे हो ना, हर एक नोड के लिए आप उसकी हाइट कैलकुलेट कर रहे हो, राइट। हर एक नोड के लिए आप उसकी हाइट कैलकुलेट कर रहे हो। तो अगर सपोज अगर कुछ इस टाइप का ट्री है, स्क्यू ट्री टाइप का कुछ बन रहा है ऐसा, तो आप बेसिकली यहाँ पे गए, यहाँ पे आपने हाइट कैलकुलेट की इस नोड के लिए, तो उसने अगेन पूरा एन तक चला वो। फिर यहाँ पर आए, आपने हाइट कैलकुलेट की, वो पूरा दोबारा से चला एन टाइम, ठीक है। तो एन मल्टीप्लाई बाय एन, मतलब बिग ओ के अंदर तो ये बिग ऑफ एन स्क्वायर ही रहने वाला है, राइट। तो ये हो जाएगा बिग ऑफ एन स्क्वायर।
बेसिकली होगा big of N multiply by theta of N, basically वो बिग ऑफ एन स्क्वायर ही होने वाला है। तो ये बिग ऑफ एन स्क्वायर लाके दे रहा है। क्या हम बिग ऑफ एन स्क्वायर से बेटर कर सकते हैं? क्या हम इसे बिग ऑफ एन में लाके कर सकते हैं? तो हाँ बिल्कुल हम इसे बिग ऑफ एन में भी कर सकते हैं। इसके बाद हम देखने वाला बिग ऑफ एन वाला तरीका। यहाँ पर दिक्कत क्या हो रही है ना, आप लोगों को दिख रहा होगा, हम हर नोड पर जा रहे हैं और उसके नीचे की हाइट कैलकुलेट कर रहे हैं, ठीक है। तो जब मैंने इसके लिए हाइट कैलकुलेट की तो उसने इसके के लिए भी हाइट वाला फंक्शन कॉल किया होगा, इसके लिए भी क्या होगा, इसके लिए भी क्या होगा, राइट। तो हाइट वाला फंक्शन पूरे बार कॉल हुआ है, इसके लिए भी कॉल हुआ है, इसके लिए भी कॉल हुआ है, ठीक है, वही वाली कॉल कंप्लीट हो गई। फिर जब हम इस वाली नोड पर गए तो हमने हाइट वाला फंक्शन अगेन इसके लिए दोबारा से कॉल किया, अगेन इसके लिए कॉल किया, अगेन इसके लिए कॉल किया। तो आप देख रहे हो हाइट वाला फंक्शन हम खाम का ही बार बार कॉल किए जा रहे हैं, राइट। इतना हाइट वाला फंक्शन कॉल करने की जरूरत है नहीं। तो हम क्या करेंगे ना, diameter वाले फंक्शन नहीं, हाइट वाले फंक्शन के अंदर कुछ मॉडिफिकेशन करने वाला हूं मैं। ऐसी मॉडिफिकेशन करने वाला हूं कि हाइट वाला फंक्शन ही आप लोगों को फाइनली diameter ला के दे देगा। कैसे देगा मैं आपको बताता हूं अभी। तो यहाँ पर मैंने height of a binary tree वाला कोड दोबारा से लिख दिया है, बस एक लाइन इसके अंदर एक्स्ट्रा ऐड हुई है इस फंक्शन के अंदर, वो ये वाली लाइन है। यही वो लाइन है जो हमें आंसर ला के देगी, जो कि मैक्सिमम diameter होने वाला है। आपको याद होगा हमने जब पहले कॉल किया था तो हाइट वाला फंक्शन हम बार बार कॉल कर रहे थे, राइट। और उस हाइट वाले फंक्शन के अंदर हम बार बार सब ट्री की हाइट निकाले जा रहे थे, देन हम सब ट्री में जा रहे थे, देन अगेन हम हाइट वाला फंक्शन कॉल कर रहे थे उसी सब ट्री के लिए, जिसके लिए ऑलरेडी एक बार हाइट वाला फंक्शन कॉल हो चुका है, राइट। तो हाइट वाले फंक्शन से हम डायरेक्टली यहाँ पर diameter निकाल सकते हैं। बस मैंने एक ये नई लाइन ऐड करी है, अगर इस लाइन को मैं कमेंट कर दूँ ना तो ये वाला फंक्शन आपका कुछ नहीं हाइट ला के देगा किसी भी Binary Tree की, ठीक है। किसी भी Binary Tree की हाइट जो होगी वो ये फंक्शन ला के दे देगा अगर इस लाइन को कमेंट कर दें तो। इस लाइन को अनकमेंट भी कर दोगे तो भी ये रिटर्न तो वही करने वाला है। बेसिकली मैंने ऊपर एक वेरिएबल बना लिया है जो कि हमारा फाइनल आंसर स्टोर कर रहा होगा, which is the diameter of this binary tree starting at this root node. तो हो क्या रहा है जरा समझते हैं। बेसिकली हम कर क्या रहे हैं, आ, हम गए यहाँ पर, ठीक है, उसके बाद हमने लेफ्ट साइड के लिए कॉल कर दिया, उसके बाद हम ने दोबारा से लेफ्ट साइड के लिए कॉल किया, लेफ्ट साइड में हमें कुछ नहीं मिला, राइट, नल है। तो नल होता तो हम यहाँ से जीरो रिटर्न कर देते हैं, इसने रिटर्न किया जीरो, ठीक है। फिर हमने राइट साइड के लिए कॉल किया, राइट साइड से भी हमें मिला जीरो, लेफ्ट से भी मिला जीरो, राइट से मिला जीरो। उसके बाद हमने आंसर को अपने अपडेट किया, आंसर में फिलहाल जीरो है, तो आंसर के अंदर हमेशा हम मैक्सिमम diameter स्टोर करते चलेंगे, ठीक है। आंसर को हम सिर्फ तभी अपडेट करेंगे जब मैक्सिमम उससे बड़ा diameter हमें मिल चुका हो, ठीक है। तो वो कैसे मिलेगा, या तो आंसर होगा या फिर one plus L H plus R H. तो अगर ये यहाँ पे कोई diameter बन रहा होता तो वो उसकी जो लेंथ होगी वो हमारे आंसर में चली जाएगी। तो अभी फिलहाल क्या है, zero plus zero plus one, right. तो आंसर के अंदर अभी फिलहाल था जीरो और one is obviously greater than zero, तो आंसर के अंदर वन चला जाएगा। फिर ये रिटर्न करेगा, तो अब ये रिटर्न क्या करेगा, ये रिटर्न करेगा वन। रिटर्न वन क्यों करेगा ये, क्योंकि रिटर्न करता है one plus math dot max L H plus L H और आर एच। तो ऑब्वियसली हाइट वाला फंक्शन तो अपना काम कर ही रहा है, इसने इसके लिए कॉल किया था और इसने हाइट रिटर्न करी वन, हाइट क्योंकि वन है यहाँ पर, एक ही नोड है, तो इसने तो अपना काम किया।
उसके बाद इसने लेफ्ट साइड के लिए कॉल कर दिया था, अभी राइट साइड में जाएगा, राइट साइड में जाएगा, फिर ये लेफ्ट साइड के लिए कॉल करेगा, ये यहाँ जाएगा, नीचे जाएगा, तो ये अगेन वन रिटर्न करेगा। लेकिन यहाँ पर हम आंसर को अपडेट नहीं करेंगे, राइट, यहाँ पर हम आंसर को अपडेट नहीं करेंगे, आंसर को अपडेट करेंगे कोई फायदा नहीं है, आंसर इज ऑलरेडी वन, और यहाँ से भी जो diameter निकल के आ रहा है उसकी हाइट अभी वन है, तो आंसर को अपडेट करने का कोई फायदा नहीं है। देन ये राइट साइड जाएगा, राइट साइड में अगेन लेफ्ट साइड जाएगा जीरो मिलेगा, राइट साइड जाएगा जीरो मिलेगा, और फिर ये टोटल जो इसका हाइट होगी वो होगी वन, ये भी वन रिटर्न करेगा। तो यहाँ से दोनों से इसे वन मिल रहा है, तो यहाँ से भी वन मिला, यहाँ से भी वन मिला। उसके बाद हम आंसर को देखते हैं आंसर क्या होता है। तो आंसर होगा math dot max of answer which is one, या फिर वन प्लस एल एच और आर एच से जो आ रहा है, ठीक है। तो वन प्लस एल एच से क्या आ रहा है वन, और आर एच से क्या आ रहा है वन, ठीक है। ये ये बेसिकली ये diameter ला के दे रही है which is three, which is obviously greater than answer. तो हम आंसर को यहाँ पर अपडेट कर देते हैं कि हमें एक बड़ा diameter मिल गया, हो सकता है ये हमारा diameter हो फिलहाल, ठीक है, क्योंकि वन से तो बड़ा ही है, वन साइज diameter से तो बड़ा ही है। तो ये हमें यहाँ से थ्री ला के दे रहा है, और बेसिकली diameter यहाँ पे हाइट क्या आ रही है, हाइट आ रही है टू, राइट, हाइट यहाँ पे टू आ रही है, और यहाँ से टू ही रिटर्न होने वाला है, वन या फिर one plus max of L H या आर एच। तो एल एच और आर एच में दोनों में ही वन आ रहा है, तो वन प्लस वन टू, तो ये बेसिकली आपको टू ला के देगा। तो यहाँ से आपको मिल रहा था वन, यहाँ से आपको मिल रहा था टू, तो आप यहाँ पर आओगे अगेन इस वाले रूट के लिए, यहाँ पर आओगे, आंसर होगा math dot max of answer which is three, या फिर लेफ्ट साइड से जो वन प्लस लेफ्ट साइड से जो मिल रहा है, तो लेफ्ट साइड से आपको मिल रहा था वन, राइट साइड से आपको क्या मिल रहा है टू, ठीक है। तो two plus one plus one which is four, तो four is greater than three, तो हमारा आंसर अगेन अपडेट हो जाएगा, और बेसिकली वो ये वाला diameter होगा फोर, राइट। और उसके बाद ये अपना काम करके निकल जाएगा, ठीक है। तो ये तो बेसिकली हाइट रिटर्न कर देगा विच इज़ थ्री। हमें हाइट से लेना देना थोड़ा है, हमारा तो आंसर से लेना देना, आंसर इज diameter, तो आंसर है फोर। तो बेसिकली हमने हाइट वाले फंक्शन को ही चेंज किया, थोड़ा मॉडिफाई किया, हाइट वाला फंक्शन अपना काम करता चलेगा और हमें diameter भी इसने दे दिया, ठीक है। तो ये था बहुत ही सिंपल, और इसके अंदर आप लोगों का बिग ऑफ एन टाइम लग रहा है विद कांस्टेंट स्पेस, ठीक है। तो काफ़ी ऑप्टिमाइज ये वाला सोल्यूशन था इसका, काफ़ी मज़ा भी आया होगा आप लोगों को, ठीक है। तो इस वीडियो के अंदर इतना ही था। इसके बाद हम कुछ और अच्छे क्वेश्चंस करेंगे Binary Tree के ऊपर ही। Binary Tree के ऊपर हम काफ़ी सारे क्वेश्चन कर रहे होंगे बेसिकली। कुछ क्वेश्चंस मैं आप लोगों को प्रैक्टिस के लिए भी दे रहा हूँ, ठीक है। हर वीडियो के अंदर मैं प्रैक्टिस के क्वेश्चंस भी आपसे डाल रहा हूँ, ठीक है। तो आप वो जाके प्रैक्टिस कर सकते हो उन क्वेश्चंस को। ये वाली वीडियो यहीं तक थी। वीडियो अगर आप लोगों को पसंद आए तो जरूर लाइक कर देना, कर देना चैनल को सब्सक्राइब। मैं मिलूंगा आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में, चलते हैं, बाय बाय।